हरियाणा खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के additional chief secretary PK Das ji हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे चर्चा करेंगे कुछ अहम मुद्दों के ऊपर। दास साहब, जिस प्रकार से यमुनानगर के अंदर मामला देखने में आया था कि परिवार के सदस्यों की संख्या ज़्यादा पाई गई थी और आपने इंक्वायरी मार्क की थी हरियाणा के बाईस के बाईस जिलों में, ये जांच कहाँ तक पहुंची और इसमें क्या निकला?
ये जांच रिपोर्ट मेरे पास आ चुकी है, लेकिन मैं जांच रिपोर्ट से संपूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं हूँ, क्योंकि जिस तरीके से क्लियर फाइंडिंग आना चाहिए था वो क्लियर फाइंडिंग नहीं आया है। इसीलिए मैं अब इसकी कार्रवाई करने के जो तरीका है उसमें थोड़ा तब्दीली कर रहा हूँ। तो हमारे अभी सरकार की तरफ से परिवार पहचान पत्र बनाए गए हैं। ऐसे बहुत सारे फैमिली हैं जिनके परिवार पहचान पत्र अभी बने हैं और उसमें उन्होंने उनके परिवार के कितने सदस्य हैं, उनका नाम क्या है, उनका उम्र क्या है, वो डिटेल दिया है। अब मैं उससे कंपैरिजन कर रहा हूँ, जहाँ मुझे कार्ड में परिवार पहचान पत्र से ज़्यादा सदस्य मिलेंगे वो उनके सदस्यता तुरंत प्रभाव से निरस्त कर दूंगा।
तो सर, ये जांच किस स्तर के अधिकारियों ने की और क्या कार्रवाई उनकी इस नेग्लिजेंसी पर होगी?
ये जांच जिला स्तर पर अधिकारी भी किए और यहाँ मैंने हेडक्वार्टर से भी कमेटी बना के भेजा था। तो मुझे लगता है कि वो जिस तरीके से उसको जांच करना चाहिए था वो तरीका नहीं अपनाया। उन्होंने वहाँ गए तो पीडीएस के और मामलों को भी देखने लगे, हालांकि यहाँ मैं एक इस एक ही मुद्दे पर उनको जांच करने के लिए कहा था। तो ये बाद में ये मैं सोचता हूँ कि शायद उनकी समझ की कमी रही है कि वो ठीक जांच नहीं हो पाया। अब अब कि, किस किन लोगों ने कितना गंभीरता से नहीं लिया है वो चीज़ बाद में अध्ययन किया जाएगा, फिर सोचा जाएगा।
तो इसकी जांच क्या दोबारा नए सिरे से होगी, अब किस स्तर पर होगी?
देखिए, अब जैसे मैंने बताया कि एक परिवार, उसके पास राशन कार्ड है, उस राशन कार्ड में मान लीजिए कि उसने छः सदस्यों का दिखाया गया है हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक, और वही परिवार परिवार पहचान पत्र अभी पिछले दो महीने पहले बनाए हैं, उसमें उन्होंने चार सदस्यों का होना स्वीकार किया है, दस्तखत करके कागज़ दिया है। तो अब इसका हम मतलब ये मान लें जो दो ज़्यादा दिखा दिखाए जा रहे हैं सदस्य वो सही नहीं है। तो ये इसी से साबित हो जाएगा कि ये दोनों नहीं होना चाहिए था कार्ड में। तो वो कार्ड में से तो पहले उनका नाम हम सस्पेंड कर देंगे, दो सदस्यों का जिनका नाम परिवार पहचान पत्र में नहीं है। उसके बाद ये देखेंगे कि इनका नाम आड़ किन अधिकारियों ने किया था। दो तरीके से नाम आड़ हो सकते हैं कि खुद परिवार अपने जानकारी में अपनी सहूलियत के लिए ज़्यादा सामान लेने के लिए दो का नाम ऐड कर दिए हैं, उनको पता था और वो ले रहे थे। दूसरा ये है कि परिवार को पता नहीं है, किसी और ने नाम ऐड कर दिया और जिनका नाम ऐड कर दिया वो इनके खाते से, इनके कार्ड से ले रहे थे सामान और उनको पता नहीं चल रहा था। तो ये दोनों चीज़ों में जिन लोगों ने ये नाम ऐड किया है उनके खिलाफ कार्रवाई होगी।
सर, जहाँ तक सवाल है नए राशन डिपो खोलने की, आपने पीछे इसका ट्रेंड भी चेंज किया था, तो उसमें क्या तेज़ी आई है? ऑनलाइन जो राशन डिपो नए देने की प्रथा शुरू की थी, उसमें कहीं ना कहीं रुकावट आने की वजह से लोगों को परेशानी भी आ रही है।
देखिए, जो राशन डिपो नया लगाने की जो हमारी व्यवस्था है उसमें हमने कुछ ठोस परिवर्तन किए हैं। ये तो यह है कि इस बार पहली बार हम कह रहे हैं कि कितने उम्र तक आदमी राशन डिपो चला सकता है। दूसरा हम कह रहे हैं कि राशन डिपो चलाने में महिलाओं को भी कुछ आरक्षण देना है। ये दोनों चीज़ बड़ा मैं समझता हूँ ये गंभीर पॉलिसी डिसीजन है। तो ये पॉलिसी डिसीजन लेते हैं तो उसको नोटिफाई करने से पहले सरकार के जो आभ्यंतरीण जो प्रोसेस है उस प्रोसेस के मुताबिक कंसल्टेशन डिफरेंट डिपार्टमेंट के साथ ज़रूरी है। वो कंसल्टेशन ऑलमोस्ट फाइनल स्टेज पर है और उसको तुरंत नोटिफाई करेंगे, उसके बाद एडवर्टाइजमेंट करेंगे।
सर, एक समस्या राशन डिपो धारकों की भी रही है, वो शायद आपसे मिले भी हों, क्योंकि ये लगभग तीन चार साल से वो पिछली सरकार जब थी तब भी ये डिमांड उठाते रहे हैं वो लोग कि उनको प्रॉपर आय नहीं होती राशन डिपुओं से, तो क्या उनकी आय प्रॉपर हो कम से कम पंद्रह हज़ार बीस हज़ार के बीच में उनको, तो क्या अन्य कोई जो प्रोडक्ट हैं वो भी वहाँ रखने की इजाज़त दी जाएगी?
पहले तो यह है उन लोगों की जो कमीशन है वो सही समय पर उनको मिल जाए उसके लिए कोशिश की जा रही है। हम ये भी कोशिश करेंगे, मान लीजिए एक ही गांव में किसी कारण से दो डिपो बना दिए गए हैं, तो एक में 200 कार्ड और दूसरे में 200 कार्ड है, तो उसमें कमीशन दोनों को ही इतना नहीं बन पाएगा कि वो इसी के सहारे अपना सारी चीज़ कर पाएंगे। तो कंसल्टेशन ऑफ राशन डिपो भी होगा कि भाई दो डिपो हैं, दोनों में कम कम कार्ड है कि दोनों को मिला के एक बनाया जाएगा। तीसरी चीज़ है कि आपको पता है कि हमने नमक जो नॉर्मली पीडीएस का सामान नहीं है लेकिन देना शुरू कर दिया है। अभी तो वो नमक हम दे रहे हैं कि जो राशन कार्ड होल्डर है उन्हीं को वो देंगे, क्योंकि हम जो नमक दे रहे हैं वो साढ़े छः रुपये का है, बाज़ार में वही नमक ग्यारह रुपये बारह रुपये में मिलता है। तो जो कार्ड होल्डर नहीं है उनके लिए भी आगे हम नमक देना शुरू करेंगे और कोई भी आके वहाँ से ले सकता है। दूसरी चीज़ है वॉशिंग पाउडर, बिस्किट और रोज़मर्रा के जो ज़रूरत होती है जिनको आमतौर पर लोग खरीदते हैं, वो भी अभी हम नॉन पीडीएस आइटम डिपो के जरिए बेचने के लिए व्यवस्था कर रहे हैं। उससे क्या होगा, एक तो कंज्यूमर को, जो गांव के या शहर के जो कार्ड होल्डर है उनको उनके ज़रूरत की चीज़ कम कीमत पर मिलेगा और जो हमारे डिपो होल्डर है उनके भी कमीशन में इजाफा होगा और उनका फिर इसके अलावा और कोई प्रोफेशन ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और फिर ये रोज़ सामान बेचेंगे तो साथ साथ हमारी जो पीडीएस के सामान है वो भी हर रोज़ बिकने का, दुकान खुलेगा और हर रोज़ बिकेगा।
थैंक यू सर. तो ये हैं PK Das, additional chief secretary हैं खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के। इन्होंने जो जांच करवाई बाईस के बाईस जिलों में, उससे फिलहाल संतुष्ट नजर नहीं आ रहे और ये जांच दोबारा नए सिरे से की जाएगी। कैमरामैन जितेंद्र के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, Chandigarh.